प्रिय दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। इस वीडियो में आपको राउटर वर्सेस gateway के बीच क्या अंतर है, इसके बारे में बता रही हूँ। राउटर और gateway दोनों नेटवर्क कनेक्टिंग डिवाइस है। राउटर नेटवर्क लेयर पर काम करते हैं और एक पैकेट के लिए सबसे स्मॉलेस्ट पाथ खोजने के लिए जिम्मेदार होते हैं। राउटर डिवाइस को कई नेटवर्क से कनेक्ट करते हैं। gateway इसके विपरीत एक नोड के रूप में कार्य करता है, जो नेटवर्क के अन्य नोड्स के gateway के रूप में कार्य करता है। एक राउटर विभिन्न डेटा पैकेटों को नेटवर्क के समान सेट के माध्यम से रूट करता है, जबकि gateway दो बहुत भिन्न नेटवर्क के बीच एक कनेक्शन के रूप में कार्य करता है। इसके बारे में बता रही हूँ। प्रिय दोस्तों, कृपया मेरे वीडियो को अंत तक देखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे वीडियो पर कमेंट करना ना भूलें। Router versus gateway. Router और gateway दोनों नेटवर्क कनेक्टिंग डिवाइस हैं। राउटर नेटवर्क लेयर पर काम करते हैं और एक पैकेट के लिए सबसे स्मॉलेस्ट पाथ खोजने के लिए जिम्मेदार होते हैं। राउटर डिवाइस को कई नेटवर्क से कनेक्ट करते हैं। gateway इसके विपरीत एक नोड के रूप में कार्य करता है, जो नेटवर्क के अन्य नोड्स के gateway के रूप में कार्य करता है। ये दोनों विभिन्न नेटवर्क के बीच डेटा ट्रांसफर करते हैं। हालांकि राउटर और gateway के बीच एक मूलभूत अंतर है। राउटर एक नेटवर्किंग लेयर सिस्टम है जिसका उपयोग हम डेटा पैकेट को विभिन्न कंप्यूटर नेटवर्क में मैनेजिंग करने और फॉरवर्ड करने के लिए कर सकते हैं। एक gateway बहुत अलग है। यह मूल रूप से हार्डवेयर या एक उपकरण है जो विभिन्न उपलब्ध नेटवर्कों के बीच गेट के रूप में कार्य करता है। यह एक नोड के रूप में भी कार्य करता है जो विभिन्न अन्य नेटवर्कों के लिए एंट्री पॉइंट के रूप में कार्य करता है। आइए हम इन दोनों की कार्यात्मकताओं पर चर्चा करें।
राउटर की डेफिनेशन। राउटर को नेटवर्क लेयर मैकेनिज्म के रूप में डिफाइन किया जा सकता है, चाहे वह सॉफ्टवेयर हो या हार्डवेयर मैट्रिक्स का उपयोग करके। नेटवर्क ट्रैफिक के ब्रॉडकास्ट के लिए उपयोग करने के लिए सबसे अच्छा रास्ता तय करता है। राउटर एक ऐसा उपकरण है जो अपने आईपी एड्रेस के आधार पर एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क पर डेटा को रूट या फॉरवर्ड करता है। जब राउटर से डेटा पैकेट प्राप्त होता है तो राउटर डेटा के आईपी एड्रेस का निरीक्षण करता है और यह निर्धारित करता है कि पैकेट अपने नेटवर्क के लिए है या नहीं, तो यह डेटा प्राप्त करता है, या यदि डेटा किसी अन्य नेटवर्क के लिए है तो यह डेटा को दूसरे में स्थानांतरित करता है। नेटवर्क इसका मतलब है कि राउटर केवल डेटा को फॉरवर्ड करते हैं। यदि डेस्टिनेशन कंप्यूटर इच्छित उपयोग करता है, राउटर के पास नेटवर्क लेयर एड्रेस तक पहुंच होती है और इसमें सॉफ्टवेयर होता है जो उन्हें यह निर्धारित करने में सक्षम बनाता है कि उन एड्रेस के बीच कई संभावित पाथ में से कौन सा विशेष ट्रांसमिशन के लिए सबसे अच्छा है। राउटर ब्रॉडकास्ट और कोलिशन डोमेन को तोड़ते हैं। इसका मतलब है कि ब्रॉडकास्ट डिफ़ॉल्ट रूप से राउटर के माध्यम से अग्रेषित नहीं किए जाते हैं। यह वर्चुअल लैन VLAN के लिए कनेक्शन भी प्रदान करता है। gateway की डेफिनेशन। एक gateway ओसी मॉडल की सभी सेवन लेयर पर कार्य करता है। एक gateway प्रोटोकॉल कन्वर्टर के रूप में काम करता है। एक राउटर समान प्रोटोकॉल का उपयोग करके केवल एक नेटवर्क पर पैकेट को स्वीकार और स्थानांतरित कर सकता है, लेकिन एक gateway एक सेपरेटेड प्रोटोकॉल का उपयोग करके पैकेट को पूरे नेटवर्क में स्वीकार और स्थानांतरित कर सकता है। एक gateway एक राउटर के विथिन इंस्टॉल्ड सॉफ्टवेयर है। gateway प्रोटोकॉल में फॉर्मेट पैकेट स्टेप्स। एक प्रोटोकॉल में फॉर्मेट पैकेट को स्वीकार करते समय gateway द्वारा किए गए स्टेप्स इस प्रकार हैं।
gateway एक पैकेट को स्वीकार करता है जो एक प्रोटोकॉल जैसे एप्पल टॉक के लिए फॉर्मेट होता है, जो सेंडर के नेटवर्क द्वारा उपयोग किया जाता है। इसके बाद यह उस पैकेट को दूसरे प्रोटोकॉल जैसे टीसीपी/आईपी के लिए फॉर्मेट करने के लिए कन्वर्ट करता है, जिसका उपयोग रिसीवर के नेटवर्क द्वारा किया जाता है। पैकेट के फॉर्मेट को कन्वर्ट करने के बाद एक gateway उस पैकेट को उसके डेस्टिनेशन रिसीवर नेटवर्क पर फॉरवर्ड करता है। कभी-कभी केवल पैकेट के हेडर और ट्रेलर के लिए मॉडिफिकेशन की आवश्यकता होती है और कभी-कभी gateway को पैकेट की डेटा दर, आकार और फॉर्मेट को एडजस्ट करना पड़ता है। router और gateway के बीच महत्वपूर्ण अंतर। नंबर वन, router आमतौर पर एक प्रोटोकॉल की थर्ड लेयर पर काम करते हैं और वे डेटा पैकेट को एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में ट्रांसमिट करते हैं, जबकि gateway नेटवर्क के सिस्टम को पैकेट से पैकेट के एंडपॉइंट के रूप में व्याख्या करता है। नंबर टू, router केवल डेडिकेटेड एप्लीकेशन के लिए उपलब्ध है। भौतिक सर्वर, वर्चुअल एप्लीकेशन साथ ही साथ डेडिकेटेड एप्लीकेशन पर एक gateway को आसानी से होस्ट किया जा सकता है। नंबर थ्री, router हार्डवेयर पर स्पेसिफिक उपकरणों में router तैनात कर सकते हैं। हम एक स्पेसिफिक उपकरण, एक भौतिक सर्वर या एक वर्चुअल सर्वर पर एक gateway तैनात करते हैं। नंबर फोर, एक router विभिन्न डेटा पैकेटों को नेटवर्क के समान सेट के माध्यम से रूट करता है, जबकि gateway दो बहुत भिन्न नेटवर्क के बीच एक कनेक्शन के रूप में कार्य करता है। कंक्लूजन, चूँकि gateway और router पूरी तरह से अलग-अलग कार्य करते हैं, दोनों एक नेटवर्क के लिए महत्वपूर्ण हैं। एक gateway सिंगल एक्सेस पॉइंट और विभिन्न प्रोटोकॉल का उपयोग करके भिन्न नेटवर्क को जोड़ने के लिए एक कन्वर्टर के रूप में कार्य करता है, जबकि एक router डेटा पैकेट के लिए स्रोत से गंतव्य तक ट्रेवल करने के लिए सबसे स्मॉलेस्ट पाथ तय करता है।
प्रिय दोस्तों, मेरे वीडियो को देखने के लिए शुक्रिया। कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो पर कमेंट करना न भूलें। आपके सहयोग के कारण मेरा चैनल लगातार बढ़ रहा है। धन्यवाद।